हाय गाइस, जैसा कि आपको पता है तीन मई से आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका पोस्टपोन्ड हो चुका है सीजी बोर्ड को लेकर के, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एमपी बोर्ड से एक बड़ी खबर आ रही है कि बारहवीं की परीक्षा जून में होना है। अभी ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा इस पर कल फैसला होगा। अभी यहाँ पे ऑफलाइन कराने का जो संकेत मिला हुआ है बारी वालों का, ठीक है। हम इस वीडियो को इसलिए रिकवर कर रहे हैं क्योंकि एमपी बोर्ड का भी प्रभाव सीजी बोर्ड पर पड़ता है और सबसे ज़्यादा प्रभाव आपका सीबीएसई पर पड़ता है, क्योंकि जो पैटर्न सीबीएसई अपनाता है उसी पैटर्न को कहीं ना कहीं सीजी बोर्ड भी फॉलो करता है। और यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि सीबीएसई एक स्टैंडर्ड डिफाइन कर देता है, सीबीएसई एक आइडियल डिफाइन करता है, उसी पर पूरे भारत के मैक्सिमम जो बोर्ड एग्जाम होते हैं कि देखा देखी में यहाँ पे फैसले लिए जाते हैं। तो बारहवीं के बोर्ड को पेपर को लेकर के एमपी के लिए यहाँ पे एक न्यूज़ आया हुआ है जिसमें आपको समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप दसवीं वाले हैं या बारहवीं वाले हैं, अगर आप सीजी बोर्ड से हैं तो आपको ये देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये इफेक्ट आपका सीजी बोर्ड पे भी पड़ेगा, उनके फैसले पे भी पड़ेगा, क्योंकि आपका पेपर वैसे भी होना है। जैसे कोरोना का थोड़ा स्थिति कंट्रोल होता है सीजी में, वैसे आपका डेट यहाँ पे मेंशन कर दिया जाएगा। तो देखिए बताया गया है बारहवीं की परीक्षा जून में ऑफलाइन कराने के संकेत, दसवीं का रिजल्ट सीबीएसई की तर्ज पर आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर बनने की तैयारी। तो यहाँ पे दसवीं वालों को भी जनरल प्रमोशन दिया जा सकता है एमपी बोर्ड में, और बारहवीं वालों का ऑफलाइन पेपर कराना लगभग लगभग यहाँ पे तय है। यहाँ पे साफ साफ मेंशन भी किया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बारहवीं की परीक्षा जून महीना में कराने की तैयारी है। अब यह परीक्षा ऑनलाइन होना चाहिए या ऑफलाइन, इसी को लेकर के सोमवार को अंतिम फैसला होगा, यानी कल के डेट में यहाँ पे फैसला होगा। परीक्षा ऑफलाइन ही होने के संकेत मिल रहा है, क्योंकि ऑनलाइन क्या हंड्रेड परसेंट होना इतना आसान है नहीं। इसी तरह दसवीं की परीक्षा ऑनलाइन होगी या आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर रिजल्ट घोषित होगा, इसको भी लेकर के जो बैठक है उसमें विचार विमर्श किया जाएगा। तो यहाँ पे बारी वालों को तो साफ साफ मेंशन यहाँ पे कर रहा है कि इनका पेपर आपका लेना है, लेकिन दसवीं का यहाँ पे बताया कि सीबीएसई के तर्ज पर यहाँ पे इनको इंटरनल मूल्यांकन के बेस पे इनका रिजल्ट बनाया जा सकता है, मतलब इनको जनरल प्रमोशन दिया जा सकता है। तो कल यहाँ पे फैसला आना है, और अगर ये फैसला अगर आपका ऑफलाइन पेपर का होता है या ऑनलाइन पेपर का होता है तो इसका जो आदेश होगा वो भी छत्तीसगढ़ बोर्ड पर इफेक्ट डालेगा, क्योंकि वहाँ का बोर्ड भी यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा मोड़ा यहाँ पे उलटफेर होता है। वहाँ का जो भी फैसला होगा यहाँ पे कुछ ना कुछ इफेक्ट सीजी बोर्ड के स्टूडेंटों पर भी पड़ने वाला है, इसलिए इस न्यूज़ को आपको देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कल जो भी फैसला आता है तो आपको बताया जाएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत।